सो हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब लोग। जैसे कि आपको पता है कि हमने Lucent gk की सीरीज़ शुरू की हुई थी और उसी को कंटिन्यू करते हुए आज है हमारा लेक्चर 16। तो आज हम पढ़ेंगे Post Mauryan और Gupta Inscriptions के बारे में। बेसिकली ये लेक्चर रहने वाला है Gupta Inscriptions के बारे में, और जो Post Mauryan Inscription पिछले लेक्चर में एक दो छूट गए थे वो वाले। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए करते हैं स्टार्ट आज का लेक्चर। तो Post Mauryan Inscriptions में जो रह गए थे उसमें सबसे पहले आता है उषाब दत्ता का नासिक केव इंस्क्रिप्शन। जैसे कि नाम से ही पता चल रहा है कहाँ पे है ये, नासिक सिटी में है, महाराष्ट्र में। और ये कहाँ पे इंस्क्राइब किया गया है, ये दशमी केव है ना पांडुलेना की, नासिक सिटी के अंदर महाराष्ट्र में, वहाँ पे ये प-, जो इंस्क्रिप्शन है ये वहाँ पे है। और ये इसकी लैंग्वेज क्या है, प्राकृत। जैसे कि मैंने बताया था उस टाइम पे मोस्ट कॉमनली यूज्ड लैंग्वेज थी वो प्राकृत ही थी। और कौन सी स्क्रिप्ट होती है, ब्राह्मी। तो ये किसने बनवाया था ये इंस्क्रिप्शन, ये इंस्क्रिप्शन बनवाया था उषाब दत्ता ने, जो कि दामाद था किसका, क्षत्रप रूलर नासिक नहापन था ना, जो वेस्टर्न क्षत्रप्स आए थे उनमें से जो नासिक नहापन था उसका दामाद था उषाब दत्ता। इसने ये इंस्क्रिप्शन बनवाया था दशामी केव्स में पांडुलेना में। तो ये हमें किसके ब-, ये जो इंस्क्रिप्शन है ये हमें क्या जानकारी देता है, ये बताता है कि जो नहापन स्टेट था वो कितना बड़ा था, उसकी बाउंड्रीज कहाँ कहाँ तक थी, और किसके बारे में बताता है, उस टाइम के गिल्ड सिस्टम के बारे में बताता है कि इस टाइम पे गिल्ड सिस्टम कैसा था। गिल्ड होता है यानी कि कोई भी पर्टिकुलर समाज या किसी भी पर्टिकुलर ग्रुप के लोग होते हैं, जैसे कि जो मिट्टी वगैरह का काम करते हैं, मटके बनाते हैं तो उन्हें हम कह देते हैं कुम्हार, या जो बुनकरी का काम करते हैं उन्हें हम कह देते हैं बुनकर। तो इसी तरीके से ही उस टाइम के गिल्ड सिस्टम के बारे में बताता है। तो अकॉर्डिंग टू दिस इंस्क्रिप्शन जो उषाब दत्ता ने क्या किया था, उसने क्या किया था, उसने थ्री हन-, थ्री थाउजेंड कहापन, कहापन जैसे कि उस टाइम की करेंसी को हम बोल सकते हैं, जैसे कि आज होता है रुपी होता है, रुपी है, डॉलर है, ये है ना। तो उस टाइम पे हम क्या बोलते थे, उस टाइम पे बोलते थे कहापन। तो उसने क्या किया था, उसने एक परमानेंट अमाउंट जिसे हम कहते हैं अक्षय निधि के रूप में 3000 कहापन जमा किए थे। और जो किसके लिए किए थे, 2000 किए थे बुनकरों के लिए, जो कि गोवर्धन के बुनकर थे ना उनके लिए, और 1000 थे अदर बुनकर्स के लिए। तो और इसका उन्होंने ये जमा कर दिए थे। इसका जो ब्याज वगैरह आता था तो वो उसको किसके लिए इस्तेमाल करते थे, इसका जितना भी ब्याज आता था वो जो पांडुलेना केव्स में, जो पांडुलेना में जो दशमी केव्स है ना, वहाँ पे जितने भी भिक्षु रहते थे, भिक्षु, मोंक, ये सब रहते थे, उनके खाने और उनके वो क्या क्या एक्सपेंड करते हैं, उनके खर्चे वगैरह पे, उनके क्लोथ्स पे, इन सब चीज़ों पे वो जो इंटरेस्ट के पैसे आते थे वो इन्हीं के लिए, इन्हीं पे खर्च किए जाते थे। किस पे? पांडुलेना केव्स की दशम जो भिक्षु रहते थे उन पे। तो चलिए नेक्स्ट स्टडी करते हैं। तो नेक्स्ट है रुद्रदमन का जूनागढ़ या गिरनार इंस्क्रिप्शन। तो ये बेसिकली पत्थर पे गुदा हुआ है और ये कहाँ पे है? गिरनार हिल्स है ना, जो जूनागढ़ के गुजरात स्टेट में है, ऑफकोर्स पता होगा आपको। और ये बेसिकली संस्कृत में लिखा गया है और it is the first long Sanskrit, यानी कि ये पहला संस्कृत। देखिए इससे पहले हमने पढ़ लिया था कि जो फर्स्ट संस्कृत लैंग्वेज का इंस्क्रिप्शन कौन सा था, वो था धनादेव का अयोध्या स्टोन इंस्क्रिप्शन। लेकिन ये यानी कि संस्कृत में सबसे बड़ा इंस्क्रिप्शन है जो उस टाइम पे हमें मिला था। कौन सा? रुद्रदमन का जूनागढ़ गिरनार इंस्क्रिप्शन। तो ये फर्स्ट लॉन्ग संस्कृत इंस्क्रिप्शन है, कहाँ का? इंडिया का। और ये किसने बनवाया था? ये जो साका रूलर था ना रुद्रदमन, उसने बनवाया था। और इस इंस्क्रिप्शन से हमें बहुत सारी जानकारी मिलती है कि जो रुद्रदमन था उसने किन किन राजाओं को हराया था और कौन कौन से स्टेट्स पे विजय प्राप्त की थी, किन किन, तो कौन कौन से स्टेट्स थे वो अकारा, अवंती, अनुप, अनुपा, अनर्त, सौराष्ट्र, शुभ्रा, मारू, सिंधु, सुवीरा, कुकोरा और ये सारे जितने भी स्टेट्स थे जो कि या आप उनकी फिजिकल फीचर्स देख सकते हैं कौन सा कहाँ पे प्रेजेंट है। जैसे कि जो अकारा है वो ईस्ट मालवा में है, अवंती वो वेस्ट मालवा जो कि मालवा एमपी वाले रीजन में जो आता है उधर, और जो कच्छ है जिसको हम मॉडर्न डे कच्छ बोलते हैं, तो ये वाला जो मारवाड़ वाले इलाके में मारू आता है, और जो विंध्यास और अरावली ये जो माउंटेन रेंज है वहाँ पे कौन सा था, निशबड़ा था। तो ये सब पे इन्होंने रुद्रदमन ने यहाँ के जितने भी राजा थे उनको हरा दिया था और इनके जो किंगडम्स थे उनको अपना बना लिया था और विजय प्राप्त की थी। तो ये हमें इसके बारे में ये इंस्क्रिप्शन बताता है। और अगर हम और बात करें कि और क्या जानकारी देता है, तो ये देता है कि जो हिस, जो सुदर्शन लेख है उसके बारे में बताता है कि जो सुदर्शन लेख है ना वो बहुत पुराना है, चंद्रगुप्त मौर्य और अशोका के टाइम का है। और ये किसने बनवाया था? पुष्यगुप्त ने बनवाया था, जो कि किसका गवर्नर था? चंद्रगुप्त मौर्य का। तो इन्होंने बनवा दिया। लेकिन क्या हुआ, जैसे जैसे इसका टाइम पीरियड बहुत ज़्यादा हो गया तो जैसे कि जो चीज़ें होती हैं वो ख़राब हो जाती हैं ना, तो जो रुद्र दमन के टाइम पे ये जो लेक था वो ख़राब हो गया था और एकदम एक कह सकते हैं कि बहुत ही जो इसकी अवस्था थी टूटी फूटी हो गई थी और इसमें से बहुत ही ज़्यादा रिपेयर की ज़रूरत थी। तो इसको किसने रिपेयर करवाया था? इसको रुद्र दमन ने रिपेयर करवाया था, क्योंकि इसका बहुत ज़्यादा उस टाइम पे बहुत ज़्यादा डिस्ट्रक्शन हो गया था और ऐसे कहने लगे थे कि जो सुदर्शन है वो दुदर्शन बन गया है। तो इसको जो है रुद्र दमन ने ठीक करवाया था और ऐसा लिखा है इस इंस्क्रिप्शन में कि उन्होंने इससे जनता से कोई भी टैक्स वगैरह नहीं लिया था, जितना भी खर्चा था वो उन्होंने अपने राजकोष से लगाया था, अपनी जेब से लगाया था। और ये जो रिपेयरिंग वर्क है उन्हीं के टाइम पे हुआ था। तो ये सब कुछ हमें इसी इंस्क्रिप्शन में मिलता है रुद्रदमन के गिरनार इंस्क्रिप्शन में। और ये फर्स्ट इंस्क्रिप्शन है कहाँ पे, जहाँ पे जो माता लक्ष्मी है और भगवान विष्णु की एक साथ फ़ोटो या एक साथ उनका नाम मेंशन किया गया है, ये एकमात्र ऐसा इंस्क्रिप्शन है। अब नेक्स्ट अगर हम बात करें तो आते हैं गुप्ता पीरियड के इंस्क्रिप्शन। तो उसमें सबसे पहला आता है समुद्रगुप्त का प्रयाग प्रशस्ति। प्रयागराज जैसे कि आपको पता है कि इलाहाबाद का ही नाम चेंज हो सक, हो चुका है। तो ये जो प्रयाग प्रशस्ति है ये तो बहुत ही ज़्यादा पेपर्स में पूछा जाता है। तो ये जो है ये कहाँ पे है? इलाहाबाद का जो फोर्ट है वहाँ पे है और ओरिजिनल प्रयाग में नहीं है जो कि। तो ये जो प्रशस्ति क्या होता है, जैसे पहले हमने वो बात की हुई है प्रशस्ति के बारे में। तो प्रशस्ति के बारे में जैसे कि हमने बात की हुई है कि प्रशस्ति क्या होता है, यूलोजी, यानी कि किसी भी कवि द्वारा लिखी गई किसी भी राजा के लिए बातें। जैसे कि कुछ कवि होता है जो बड़ा चढ़ा के लिख देता है ना कविता बना के उस फॉर्मेट में, तो वो ये है। तो ये जो है प्रयाग प्रशस्ति, इसमें क्या है, ये किसने बनवाया था? ये बनवाया था हरिसेन ने, जो कि समुद्र हरिसेन ने बनवाया था, जो कि समुद्रगुप्त के क्या थे, मिनिस्टर ऑफ पीस और वॉर, जो उस टाइम पे मिनिस्टर होते थे उन, इसके लिए एक पर्टिकुलर वर्ड भी यूज़ किया गया है। जैसे कि पेपर में पूछा जा सकता है कि गुप्ता पीरियड के दौरान जो मिनिस्टर ऑफ पीस और वॉर को क्या कहते थे, तो क्या कहते थे, महासंधि विग्राहिक कहते थे। तो ये जो थे महासंधि विग्राहिक कौन थे समुद्रगुप्त के, हरिसेन थे। इन्होंने बनवाया था ये प्रयाग प्रशस्ति और ये संस्कृत लैंग्वेज में लिखा गया है। और इससे हमें बहुत सारे पता चलता है कि जो जो इसका इंस्क्रिप्शन है वो पहले तो किस में है, जो फर्स्ट पार्ट है इंस्क्रिप्शन का वो वर्स की फॉर्म में है, यानी कि एक कविता की फॉर्म में है। और जो लेटर पार्ट है वो एक प्रोज की फॉर्म में है, यानी कि पैराग्राफ की फॉर्म में है। फर्स्ट तो पोएम की फॉर्म में है, जैसे कि आपको पता होता है कि पोएम होती है उसमें राइमिंग्स होते हैं और छोटे-छोटे पैराग्राफ से होते हैं। पैराग्राफ तो नहीं कह सकते हम, जो राइमिंग मिला के जो चार लाइन की होती है, दो लाइन की होती है, उसको हम पोएम बोलते हैं। और जो वर प्रोज होता है वो एकदम उसकी पैराग्राफ की फॉर्म में, जिसको हम हिंदी में बोलते हैं अपठित गद्य। पहले एग्जाम्स में आते थे ना कि इसमें से क्वेश्चन बताइए, ये फॉलोइंग गद्यांश पढ़ के, तो ये होता है। तो इस तरीके से ये इंस्क्रिप्शन है और ये किसके बारे में बताता है? कोरोनेशन यानी कि राज तिलक के बारे में बताता है। किसका? ऑफ कोर्स समुद्रगुप्त के मिनिस्टर ने बनवाया है तो उसी के बारे में बताएगा ना कि जो उनका राज तिलक है वो किस तरीके से हुआ था और ये सब कुछ कि मतलब उस टाइम पे, और उनकी पर्सनैलिटी के बारे में बताएगा कि उन्होंने किस तरीके से जो आसपास के राजा थे उन पे कैसे विजय प्राप्त की। और ये जो है इसमें बहुत सारी लाइंस हैं और अलग-अलग लाइंस के बारे में हमें अलग-अलग जानकारी मिलती है उससे। तो जो सेवन्थ और एट्थ लाइन लाइन है इस इसके अंदर, उससे हमें क्या पता चलता है? उससे हमें जानकारी मिलती है कि जो चंद्रगुप्त वन थे उन्होंने एक अनाउंसमेंट की थी कि जो मेरा अगला इस पूरी सत्ता को संभालेगा, पूरी जो राजा बनेगा वो होगा समुद्रगुप्त। तो इससे क्या हुआ, इससे जो बाकी जो ताल तुल्य कुलास थे वो जल गए थे, यानी कि उन्हें जेलसी फील हुई थी कि अब ये बन रहा है, इसका कोरोनेशन होगा, इसका राज तिलक होगा, यानी कि एक तरीके से वो इसके फेवर में नहीं थे। ये लिखा गया है इस इंस्क्रिप्शन में। और थर्टींथ लाइन में क्या लिखा है कि जो विक्ट्री इन्होंने हासिल की थी अलग-अलग किंगडम्स के बारे में ऊपर अलग-अलग राजाओं को उन्होंने हरा दिया था और एनेक्स कर लिया था, यानी कि हथिया लिया था किसको, पाटलिपुत्र को। और जो राजा थे नागसेन, अच्युत, इनको हरा दिया था। और सेवनटीन्थ और एटीन्थ लाइन में हमें क्या पता चलता है कि जो समुद्रगुप्त है उसको डिस्क्राइब किया गया है क्या, one whose only ally was valour, यानी कि इनका एकमात्र मित्र कौन था, इनका एकमात्र मित्र थी वीरता, यानी कि ये इतने और किसको इनका दोस्त नहीं था, ये सिर्फ अपने ऊपर भरोसा करते थे या सिर्फ अपने खुद को ही दोस्त मानते थे और कहते थे मैं बहुत वीर हूँ। तो ये सब कुछ प्रशस्ति में लिखी गई होती हैं किंग के द्वारा, कवि के द्वारा, जो इनकी तारीफ में होती हैं। तो ये सब कुछ है। और, और क्या लिखा गया था कि जो इनकी बॉडी है उस पर बहुत सारे निशान हैं और वो सारे किसके बारे में, यानी कि एक तरीके से बताते हैं कि ये इन्हों ये कितने वीर हैं, इन्होंने कितने युद्ध लड़े हैं, और जो हर घाव है, हर स्कार जो भी है वो बताता है कि वो हथियारों से हथियारों से हुआ है और जंग के दौरान हुआ है। तो ये कितने मतलब महान है, वीर है, इनके बारे में बताता है। और ये बताता है कि इन, इन्होंने विक्ट्री यानी कि जीत हासिल की थी बारह रूलर्स जो दक्षिण पथ के बारह रूलर्स थे उनके ऊपर।
और भी बहुत सारे बताते हैं, ये सभी विक्ट्रीज़ के बारे में बताते हैं कि जो इन्होंने अलग अलग डायनेस्टी के राजाओं को हरा दिया था, ये सब कुछ। यह तो हम आगे भी पढ़ सकते हैं और बेसिकली इतनी कोई इम्पोर्टेंट जानकारी नहीं है। और अगर जो पेपर में बहुत बार पूछी जाती है, जो कि ट्वेंटी सेवन्थ लाइन में लिखी हुई है, आप देख सकते हैं, वो है कि समुद्रगुप्त को बहुत बार क्या कह, कहा जाता है, कविराज, यानी कि इनको कविराज की उपाधि भी इन्होंने ली गई थी, क्योंकि ये कविताएँ लिखते थे और ये इनको म्यूज़िक का भी बहुत ज़्यादा शौक था। ये वाला इसमें मेंशन नहीं है, लेकिन मैं बता देती हूँ कि जो समुद्रगुप्त था, उनकी बहुत सारे कॉइन्स पे ना एक फ़ोटो भी आती है, फ़ोटो है जो कि कॉइन्स म्यूजियम्स में रखे गए हैं, तो इनके हाथ में वीणा है, यानी कि इनको वीणा बजाने का भी शौक था। तो ये क्वेश्चंस बहुत बार आ जाता है कि समुद्रगुप्त को कौन से म्यूज़िक में इंटरेस्ट था, वीणा बजाने में था, और इनको किसकी उपाधि ली थी इन्होंने, किसका टाइटल लिया था, वो था कविराज का। तो ये सब कुछ हमें इससे पता चलता है। और और जो ट्वेंटी नाइन्थ और थर्टीएथ लाइन है, उससे हमें पता चलता है, उसमें मतलब डिस्क्राइब किया हुआ है, लिखा हुआ है लिच्छवी दोइत्र, यानी कि ये जो लिच्छवी प्रिंसेस थी ना, उसके दोइत्र थे। और भी ये अलग अलग जो इन्होंने टाइटल लिया हुआ है, जैसे कि महाराजा धीराज, अवतार ऑफ विष्णु, प्राचीर, और ये सब कुछ इन्होंने अपने आप या फिर जो प्रजा के द्वारा दिए गए टाइटल्स थे, जो उपाधियाँ थी, इन्होंने ले ली थी। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो वो आता है समुद्रगुप्त का ईरान इंस्क्रिप्शन। तो ये जो इंस्क्रिप्शन है, इसको और कहा क्या कहते हैं, इसको कहते हैं सब स्वराजो छेता, यानी कि अपरूटर्स ऑफ ऑल किंग, यानी कि ये ऐसे किंग हैं जिन्होंने बाकी किंग्स की जड़ें जो थी ना उनको उखाड़ फेंका था, यानी कि एक तरीके से आइडम मुहावरा हम कह सकते हैं, यानी कि इन्होंने हरा दिया था। और इन्होंने किससे शादी की थी, दत्ता देवी से शादी की थी। ये सब कुछ। और ये जो इराकनी है, स्टेट्स it states that इराकनी, जो कि ईरान मध्य प्रदेश में एक कस्बा है ये, और ये स्वभोग नगर इनको कह उनको कहते हैं किसको, इरीकनी को, कि ये जो है इनका स्वभोग नगर था, यानी कि ये इनकी पर्सनल जागीर थी। नेक्स्ट है समुद्रगुप्त का नालंदा कॉपर प्लेट इंस्क्रिप्शन। तो ये कहाँ से मिला है, ये हमें एक विहार से मिला है। विहार मतलब जहाँ पे जो मोंक वगैरह होते थे वो रुकते थे रेनी सीज़न में, तो ये हमें वहाँ से मिला है। और कहाँ पे, नालंदा बिहार स्टेट में उधर से मिला है। और ये भी संस्कृत लैंग्वेज में है कॉपर प्लेट इंस्क्रिप्शन।
और ये हमें किसके बारे में जानकारी देता है? अग्रहर, यानी कि जो उस टाइम पे राजा वगैरह थे या समुद्रगुप्त ने कितनी ब्राह्मणों को लैंड ग्रांट में दी थी। पहले होता था ना, अब तो जैसे हम कुछ भी देते हैं, पैसा दे देते हैं, कपड़े दे देते हैं, लेकिन उस टाइम पे क्या होता था? सबसे पहले अगर हम एंशियंट टाइम की बात करें या वैदिक एज की बात करें तो उस टाइम पे क्या दिया जाता था? उस टाइम पे गाय दान में दी जाती थी। आपने सुना भी होगा कि फलाने राजा ने उसको, उस ब्राह्मण को इतनी गाय दान, दान में दी। और लेकिन बाद में क्या आने लगा? बाद में लैंड ग्रांट्स आने लग गए, यानी कि जो भूमि थी या भूमि का टुकड़ा था, प्लॉट्स थे, वो सब कुछ ब्राह्मणों को दान में दिए जाने लगे। तो ये हमें उसके बारे में बताता है। और किसके बारे में बताता है? जो गुप्ता की जीनोलॉजी थी ना, उसके बारे में बताता है। यानी कि जो सबसे पहले श्री गुप्त थे, उसके बाद दूसरा राजा था, उसके बाद यानी कि इनके डायनेस्टी में कौन से रूलर के बाद कौन सा रूलर आया और किसने राज किया, ये होता है जीनोलॉजी। तो नेक्स्ट अगर हम बात करें तो वो है समुद्रगुप्त का गया कॉपर प्लेट इंस्क्रिप्शन। देखिए, अगर हम क्वेश्चंस की बात करें कि किस टाइप से क्वेश्चन आएगा तो वो आ सकता है जैसे कि गया का जो कॉपर प्लेट इंस्क्रिप्शन है वो किसने बनवाया था, या फिर ऐसे कह सकते हैं कि समुद्रगुप्त का कॉपर प्लेट इंस्क्रिप्शन जो हमें ये जानकारी देता है वो किस स्टेट में है। तो इस तरीके से क्वेश्चंस फॉर्म हो सकते हैं। तो जो समुद्रगुप्त का गया कॉपर प्लेट इंस्क्रिप्शन है वो तो नाम से ही पता चल रहा है कि गया जो है वो बिहार स्टेट में है, और ये एकदम किसकी तरह है कि जो नालंदा का कॉपर प्लेट इंस्क्रिप्शन है ना उसी की तरह है, जो हमें लैंड ग्रांट के बारे में बताता है और ब्राह्मणों को कितना दान दिया जाता था, था उसके बारे में और जीनोलॉजी के बारे में भी बताता है। तो उसी की तरह सेम टू सेम है। नेक्स्ट है चंद्रगुप्त का उदयगिरी इंस्क्रिप्शन, चंद्रगुप्त सेकंड का। ये हमें किसके बारे में बताता है? जो दो केव्स के बारे में बताता है। एक उदयगिरी हिल्स के बारे में जो कि विदिशा में है, मध्य प्रदेश में। फर्स्ट केव थी वो एनकार्ड की थी किसने? शानकानिक रिलीजन से थी। और जो सेकंड केव थी वो किसने, किसके द्वारा इनकारनेट की गई थी, यानी कि किसने बनवाई थी? वीर सेन साहब ने बनवाई थी, जो कि मिनिस्टर थे। फिर किसके? उसके चंद्रगुप्त सेकंड के। जैसे कि हमें पता है कि जो minister of peace and war को क्या कह जा, का क्या कहा जाता था? संधि विग्राहिक। किसके? चंद्रगुप्त सेकंड के। और ये हमें किसके बारे में बताते हैं, यानी कि जानकारी किस चीज़ के बारे में देते हैं? वो देते हैं हमें विक्ट्री ओवर वेस्टर्न रीजन, यानी कि जो वेस्टर्न रीजन था, जैसे कि वेस्टर्न इंडिया अगर हम बोले तो पंजाब, हरियाणा, राजस्थान, गुजरात का जो वेस्टर्न पार्ट है ये सब वेस्टर्न इंडिया में आता है। तो इसके ऊपर विक्ट्री यानी कि किस तरीके से किंग्स को हराया और उन्होंने जीत हासिल की, इसके बारे में बताता है। नेक्स्ट है मेहरौली आयरन पिलर इंस्क्रिप्शन। ये तो बहुत बार आपने पढ़ा भी होगा कि ये किसके बारे में है।
It is concerned with the king named Chandra, यानी कि इसमें जो चंद्रगुप्त सेकंड का नाम है वो क्या लिखा गया है, वो लिखा गया है चंद्र लिखा गया है। नेक्स्ट है कुमार गुप्त का दामोदर कॉपर प्लेट इंस्क्रिप्शन। तो ये कहाँ पे मिलता है? दामोदरपुर में मिलता है, जो कि दिनाजपुर में है, नॉर्थन बंगाल में, और ये भी संस्कृत में लिखा गया है। और ये हमें किसके बारे में बताता है कि जो बंगाल था वो एक टाइम पे किसका पार्ट होता था, कुमार गुप्त एम्पायर का पार्ट होता था। यानी कि इनसे हम, इससे हमें इनडायरेक्ट इन्फॉर्मेशन मिल जाती है कि जो कुमार गुप्त वन था उसका राज्य कहाँ तक, उसका जो एम्पायर था, साम्राज्य था, वो कहाँ तक फैला हुआ था, वो बंगाल तक फैला हुआ था। तो ये जो इनडायरेक्ट चीज़ें होती हैं ये हमें खुद से समझनी पड़ती है। और किसके बारे में बताता है कि जो उस टाइम पे स्टेट ऑर्गेनाइजेशन कैसी थी, एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम कैसा था गुप्ता पीरियड के दौरान। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो आता है कुमार गुप्त का मंदसौर स्टोन इंस्क्रिप्शन। ये जो है ये भी स्टोन पे ही लिखा गया है बहुत सारी चीज़ें, यानी कि स्टोन पे एक तरीके से जानकारी गुदवाई गई है, लिखी गई है। और ये है कहाँ पे है, मंदसौर मध्य प्रदेश में है। तो ये हमें किसके बारे में बताता है कि जो उस टाइम पे जो डिक्लाइन कैसा हुआ था, यानी कि कॉमर्स का, इंडस्ट्रीज़ का लेटर गुप्ता पीरियड में किस तरीके से डिक्लाइन हो गया था। तो ये जो डिक्लाइन है गुप्ता पीरियड का क्यों हुआ था ये हम ब्रीफ में पढ़ेंगे जब हम गुप्ता डायनेस्टी करेंगे। लेकिन थोड़ा सा अगर मैं बताऊं तो इस टाइम पे क्या हुआ था, जो गुप्ता रूलर्स थे, उन जो लेटर गुप्ता रूलर्स थे ना, उन्होंने क्या किया था, वो बहुत ज़्यादा ग्रांट देने लग गए थे ब्राह्मणों को, मोंक्स को, अदर पीपल को। तो उससे क्या होता था, अब अगर हम कोई भी, हमारे पास कोई भी ज़मीन होती है तो उससे हमें क्या मिलता है, उससे हमें टैक्स मिलता है, राजकोष में आता है वो पैसा, और उससे जो राजा होता है वो अपना राज्य चलाता है। लेकिन अगर हम को, अगर वो राजा कोई भी पर्टिकुलर कि लैंड को ग्रांट्स में देना शुरू कर देगा तो उसका जो टैक्स होगा वो किसको जाएगा, उस ब्राह्मण को जाएगा या उस मोंक को जाएगा जिसको भी वो दिया है। तो जो है वो पैसे हैं वो भी राजकोष में नहीं होंगे और फिर जो है वो राज्य चलाने में दिक्कतें आएंगी। तो इतना ज़्यादा लैंड ग्रांट्स देने के कारण ये भी एक पर्टिकुलर रीजन हो सकता है कि मतलब जो गुप्ता पीरियड है, गुप्ता रूलर्स थे, वो एकदम से मतलब डिक्लाइन की तरफ आ गई ये डायनेस्टी। और किसके बारे में बताता है, वही गिल्ड के बारे में कि जो सिल्क वीवर्स थे जो कि वो कहाँ से माइग्रेट करने लगे, क्योंकि जो सिल्क इंडस्ट्री थी वो डिक्लाइन हो रही थी, एक तरीके से ख़त्म हो रही थी। तो वो जो वीवर्स थे, जो बुनकर थे, वो माइग्रेट करने लगे थे साउदर्न गुजरात से मंदसौर यानी कि मध्य प्रदेश के इलाके की तरफ। और वो कहाँ पे जाके सेटल हो गए थे, दशपुर में। अभी हमने पढ़ा ना कि मंदसौर कहाँ पे था, मध्य प्रदेश में। और उन्होंने वहाँ पे जाके एक टेम्पल बनवाया जो कि किसको डेडिकेट था, भगवान सूर्य को।
नेक्स्ट अगर हम बात करें तो वो है स्कंदगुप्त का गिरनार जूनागढ़ इंस्क्रिप्शन। इससे पहले हमने किसका पढ़ा था? इससे पहले हमने पढ़ा था रुद्र दमन का जूनागढ़ गिरनार इंस्क्रिप्शन। इनको कंफ्यूज मत कर देना। वो था Post Mauryan में, जो कि हमें सुदर्शन लेख के बारे में बताता था और भी बहुत सारी चीज़ों के बारे में बताता था कि उसका जो है रिपेयर करवाया था रुद्र दमन ने। लेकिन ये जो है ये स्कंद गुप्त का गिरनार इंस्क्रिप्शन है, ध्यान में रखना ये बातें। ये हमें किसके बारे में बताता है? ये बताता है कि जो अपॉइंटमेंट है गुप्ता, यानी कि गवर्नर, गुप्ता एक टर्म है जो कि किसके लिए यूज़ की जाती है? प्रोविंशियल गवर्नर के लिए यूज़ की जाती है कि जो गुप्ता है उसका अपॉइंटमेंट किस तरीके से होना चाहिए। अब जैसे कि आजकल एग्ज़ाम्स होते हैं तो वो किस तरीके से होते हैं, पहले आपके टेस्ट लिए जाते हैं, फिर मेंस लिखवाया जाता है, इंटरव्यू लिए जाते हैं, या फिर कोई भी ऑनलाइन लिए जाते हैं, किस तरीके से अलग-अलग क्वेश्चंस पूछते हैं, तो उसी तरीके से एक प्रॉपर प्रोसेस होती है ना। तो इसी तरीके से उस टाइम पे भी क्या होता था, उनके लिए उनके कोई प्रोसेसेस होती थी, टेस्ट वगैरह होते थे, उनकी क्वालिटीज़ चेक की जाती थी कि वो गुप्ता के लिए इस पद के लिए आइडल है या नहीं है। और किसके बारे में बताता है कि इन्होंने जो सुदर्शन लेख था वो एक बार फिर से डैमेज हो गया था और इसकी उन्होंने क्या करवाई थी, इनको इन्होंने एक बार फिर से रिपेयरमेंट करवाई थी। और इसकी एम्बैकमेंट, एम्बैकमेंट होता है तट, जैसे कि साइड में बड़ी-बड़ी दीवारें बना के हम एक तरीके से वो कर देते हैं ना, उसको थोड़ा सा पक्का करवाया था। तो ये किसने करवाया था? चक्रपालिता ने करवाया था, जो कि किसका सन था? पर्णा दत्ता का, जो कि गुप्ता थे उस टाइम पे, किसके, इनके रीजन के। तो ये सभी इनके बारे में बताया गया। और क्या बताया है इन, मतलब ये बताया कि जो कुमार गुप्त रूलर थे ना, उनको क्या कहा जाता है, उनको कल्याणकारी राजा कहा जाता है, यानी कि जो जनता का भला करते थे, कल्याण करते थे, उनके हक में सोचते थे, उनके फेवर में सोचते थे, ये सब कुछ। और जो चक्रपालिता था उसको क्या कहते थे, उसको कहते थे चक्रपालिता। देखिए ये भी एक टर्म है किसके लिए, जो सिटी का हेड होता था ना उसके लिए। और ये क्या है, ये एक आदर्श नगर रक्षक है, यानी कि उनको प्रोटेक्ट करता है वहाँ के लोगों को। नेक्स्ट है स्कंदगुप्त का भितारी पिलर इंस्क्रिप्शन। ये जो है ये भितारी विलेज में है, कहाँ पे, गाजीपुर डिस्ट्रिक्ट में, उत्तर प्रदेश में। और अगर हम इसकी लैंग्वेज की बात करें तो संस्कृत है। और ये हमें किसके बारे में बताता है कि जो पिलर है वो कितना सीधा खड़ा है, उसका कंस्ट्रक्शन जो है कहाँ पे है, या फिर ये विलेज वगैरह ये सब कुछ बताता है। और ये बताता है कि जो the construction of temple in which the statue, यानी कि जिसका कंस्ट्रक्शन कहाँ पे हुआ था, उत्तर प्रदेश में तो हो गया था।
यानी कि जो भितारी विलेज के लोग थे, उन्होंने क्या किया था? उन्होंने रिवेन्यू दिया था, यानी कि पैसे इकट्ठे किए थे। और फिर उन्होंने क्या किया था? वहाँ पे जो भगवान विष्णु है, यानी कि जो भगवान शरणगी है, उनका इन, वो बनवाया था, स्टैचू बनवाया था और उन्हीं के पास है ये इसका पिलर, वो भी इन लोगों ने ही बनवाया था। और इसके बारे में और कुछ पैसे किसने दिए थे? ऑफ कोर्स राजा भी तो थोड़ा बहुत कंट्रीब्यूट करेगा ही ना। और ये हमें गुप्ता जीनोलॉजी के बारे में ही बताते हैं। और ये और किस चीज़ के बारे में बताते हैं? हून्स के इन्वेजन के बारे में बताते हैं। हून्स थे ना जो कि आक्रमण करते रहते थे, हमने उनके बारे में उस जो हर्षवर्धन राजा थे उनके बारे में भी, उनके टाइम पीरियड में भी हून्स ने बहुत आक्रमण किया था और जो उनको फिर हराया भी था। तो ये सब कुछ हम इससे भी हमें पता चलते हैं कि इस टाइम पे भी जो हूण थे वो आक्रमण करते रहते थे, कंटिन्यूसली अटैक इंडिया पे करते रहते थे। और नेक्स्ट है स्कंदगुप्त का Indore plate copper inscription, copper plate inscription. तो ये भी हमें इंफॉर्मेशन देगा किसके बारे में? सौर संप्रदाय के बारे में, यानी कि जो सौर मतलब सूर्य, और जो कम्युनिटी थी वो रिलेटेड थी किससे? सन से। यानी कि ऐसे कहते हैं ना, पहले कहते थे हम सूर्यवंशी हैं या चंद्रवंशी हैं, तो इसी तरीके से सौर संप्रदाय के बारे में जानकारी देता था। और किसके बारे में? तैलिका श्रेणी, यानी कि जो गिल्ड थी, गिल्ड यानी कि श्रेणी, ऑयल मिलर्स जो तेल निकालते थे ना उनके बारे में। और that worked like a bank, यानी कि एक बैंक की तरह काम करते थे। और इनकी एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट थी कौन सी? अंतर्वेदी एंड एडमिनिस्ट्रेटिव, एडमिनिस्ट्रेटर को क्या कहते थे हम? श्रवणगा। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो वो है भानुगुप्ता का ईरान स्टोन इंस्क्रिप्शन। तो ये कहाँ पे है? ईरान। अभी जैसे कि हमने पढ़ा था पिछले जो समुद्रगुप्त के जो इंस्क्रिप्शंस थे उसमें हमने पढ़ा था कि जो इराकनी था वो ईरान, यानी कि वो उसको समुद्रगुप्त उसको क्या कहता था? उसको कहता था ना स्वभोग नगर, यानी कि वो मेरी पर्सनल जागीर है। तो ये यही ईरान वाला जगह है जो हमने पीछे अभी पिछले इंस्क्रिप्शंस में पढ़ी है। कौन सी? Iran, Sagar district of Madhya Pradesh में प्रेजेंट है ये। तो इसके, इससे हमें जानकारी मिलती है कि जो युद्ध हुआ था किस किस के बीच में, भानुगुप्त के बीच में और हूण इन्वे, हूण इन्वेडर जो तो उस टाइम पे था तोरमन, उसके बीच में। और ये सब के बारे में हमें बताता है। और उसके अंदर क्या बताता है, और इससे हमें जानकारी मिलती है कि इसमें, इस लड़ाई में किसकी मृत्यु हो गई थी, गोपराज की, जो कि फ्यूडेटरी था किसका, भानुगुप्त का। वो इस बैटल में यानी कि मर गया था। और उसकी जो वाइफ थी उसने क्या कर लिया था, वो सती हो गई थी, यानी कि आग के अंदर चली गई थी, यानी कि सती आपने देखा भी होगा पिक्चर्स में कितनी सारी बॉलीवुड फिल्म्स बनी हुई है। तो उन्होंने क्या कर लिया था, वो खुद को सती होली थी। तो ये जो है ये फर्स्ट आर्कियोलॉजिकल एविडेंस है जो कि हमें किसके बारे में बताता है, सती प्रथा के बारे में। यानी कि जो हस्बैंड की मृत्यु के बाद जो वाइफ है वो किसको या तो अब बाद में तो ज़बरदस्ती भी जला दिया जाता था, लेकिन पहले कुछ एक केसेस देखे हैं जहाँ पे वाइफ अपनी मर्ज़ी से सती होती थी। तो ये फर्स्ट केस हमें यहाँ पे देखने को मिलता है। नेक्स्ट अगर हम लास्ट बात करें तो वो है तोरमण का ईरान वराहा स्टैचू इंस्क्रिप्शन, यानी कि ये एक स्टैचू इंस्क्रिप्शन है, यहाँ पे एक स्टैचू मिलता है किसका, वराहा का। तो ये भी मध्य प्रदेश में है, सागर डिस्ट्रिक्ट, जैसे कि ईरान आपको पता ही है कि वहीं पे है। ई आर ए एन, ये वे वो वाला ईरान है, I R N वाला नहीं है, वो जो कंट्री है गल्फ कंट्रीज वहाँ का नहीं है, ध्यान रखना। तो ये हमें किसके बारे में बताता है, political achievements and religious interest, जो हूण रूलर था तोमर, उनके बारे में बताता है। तो आज के लिए बस इतना ही, आशा है कि आपको समझ में आया होगा हमारे। और ये देखिए, ये जो क्वेश्चन है, आप सोच रहे होंगे कि ये क्या स्टार्ट कर रखा है या फिर ये मतलब इतनी छोटी-छोटी बारीकी चीज़ें, तो देखिए ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होते हैं और एक-एक दो-दो क्वेश्चंस इनमें से हर बार आते ही रहते हैं अलग-अलग एग्ज़ाम्स में। जैसे कि समुद्रगुप्त या रुद्रदमन का गिरनार इंस्क्रिप्शन तो कितनी बार पेपर में आ चुका है, और समुद्रगुप्त को कविराज की उपाधि दी गई थी, या फिर ये सब क्वेश्चंस जो है बहुत ज़्यादा हर एक एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं। तो अगर आप इनको बेस से यानी कि बेस लेवल से नहीं पढ़ेंगे तो इसमें कोई भी फ़ायदा नहीं होने वाला है। यानी कि वो नहीं है कि हमने मेन मेन पढ़ लिया कि हाँ डायनेस्टी में कौन था, श्रीगुप्त ने फाउंडेशन रखी थी, फिर चंद्रगुप्त, समुद्रगुप्त, श्रीगुप्त, ये सब कुछ पढ़ने से काम नहीं चलेगा। आपको बेसिक चीज़ों के बारे में भी पता होना चाहिए कि जो हिस्ट्री है वो किस तरीके से बिल्ड की जाती है, किस तरीके से हमें कहाँ से कौन सा सोर्स मिला, कहाँ से हमें क्या पता चलता है, ये सब कुछ बहुत इंपॉर्टेंट है। और एक आप लेक्चर्स को शेयर नहीं करते हैं, तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा लेक्चर्स को शेयर करें और बताएं अगर कोई गलती है हो तो, क्योंकि देखिए मेरा जो मेजर है वो ज्योग्राफी में है और मुझे हिस्ट्री भी बहुत पसंद है और Lucent gk मेरा पढ़ाने का हमेशा से ही मन था, तो इसलिए मैं हमेशा से ही पढ़ाने, इसलिए मैंने कंटिन्यू की ये सीरीज़। तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। और अगर कोई भी गलती हो तो आप कमेंट करके बता सकते हैं, I will definitely मैं उसको ठीक करने की कोशिश करूँगी। और हमारा जो फेसबुक पेज का लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप चाहे तो अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम हो या कोई भी चीज़ समझ में ना आए तो आप मुझे मैसेज कर सकते हैं, I will definitely reply it. So आज के लिए बस इतना ही, thank you so much.